इस वीडियो में हम Soyabin में होने वाले दूसरे स्प्रे के कंप्लीट डोज पर बात करने वाले हैं कि दूसरे छिड़काव में हमें कौन कौन से कीटनाशक, टॉनिक और फंगिसाइड को लेना है। तो पहले बात करते हैं कीटनाशक के बारे में कि सेकंड स्प्रे में हम कौन कौन से कीटनाशक ले सकते हैं। तो यहाँ सबसे पहली बात यह है कि पिछले स्प्रे में या पहले स्प्रे में हमने जो कीटनाशक लिया था बस उसे सेकंड स्प्रे में नहीं लेना है। उसके अलावा जितने भी दूसरे कीटनाशक हैं जो Soyabin में उपयोग किए जा सकते हैं और लंबे समय तक कीट नियंत्रण करते हैं, उनमें से किसी भी एक को लेना है। मान लीजिए अगर आपने पहले स्प्रे में कोराजन डाला था तो अब दूसरे स्प्रे में उसे न लेकर कोई और कीटनाशक लेना है, और अगर पहले कुछ और डाला था तो वहाँ हम सेकंड स्प्रे में कोराजन ले सकते हैं। इसके उपयोग की मात्रा की बात करें तो एक एकड़ फसल में कम से कम 50 एम एल लेना है या अधिकतम 60 एम एल ले सकते हैं, जिससे यह हर प्रकार की इल्ली पर, स्टेम फ्लाई पर और गर्डल बीटल पर भी काम करेगी। इसके अलावा हम 150 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से इंडोक्साकार्ब को भी ले सकते हैं। यह Soyabin की फसल में खासकर तंबाकू इल्ली, कामलिया कीट, चने की काली इल्ली पर लंबे समय तक कंट्रोल करती है। इसके अलावा हम फ्लुवेंडियामाइट को भी ले सकते हैं। यह लिक्विड और दानेदार दोनों तरह का आता है, जो Soyabin में हर प्रकार की इल्ली पर लंबे समय तक कंट्रोल करता है। लिक्विड में यह बायर का फेम के नाम से आता है, जिसे 50 से 60 एम एल प्रति एकड़ फसल पर लेना है। और घुलनशील दानेदार में यह टाटा कंपनी का टाकुमी के नाम से आता है, जिसे 100 से 120 ग्राम प्रति एकड़ जगह में छिड़काव करना है। इनके अलावा लिक्विड वाला इमामेक्टिन बेंजोइट भी ले सकते हैं। यह भी Soyabin की फसल में होने वाली पत्ते खाने वाली इल्ली या सेमिलूपर, तंबाकू की इल्ली, चने की इल्ली के साथ साथ रिंग कटर पर भी लंबे समय तक कंट्रोल करती हैं। लिक्विड इमामेक्टिन को 180 से 200 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से लेना है। इन सभी के अलावा और बात करें तो फिर बायो कीटनाशक भी ले सकते हैं। यह भी पिछले 3 से 4 सालों में काफ़ी चलन में है। कई किसान भाई महंगी ब्रांडेड कंपनियों को छोड़कर बायो कीटनाशक लेना पसंद करते हैं, क्योंकि यह कम कीमत में आती है और कई तरह की इल्लियों पर लंबे समय तक कंट्रोल रखती है। तो अब आप Soyabin के सेकंड स्प्रे में कीटनाशक के लिए इनमें से कोई भी एक दवाई ले सकते हैं। अब बात करते हैं टॉनिक की। तो सेकंड स्प्रे के समय Soyabin में फूल की अवस्था होती है, फ्लावरिंग स्टार्ट हो चुकी होती है, तो उसके लिए हम सबसे सिंपल डोज एनपीके जीरो बावन चौंतीस प्लस बोरान ले सकते हैं। अगर पहले स्प्रे में मिक्स माइक्रोन्यूट्रिएंट नहीं लिया है तो अभी जीरो बावन चौंतीस एनपीके के साथ में माइक्रोन्यूट्रिएंट मिक्सचर ले सकते हैं। अगर Soyabin की हाइट ज़्यादा बढ़ रही है तो वहाँ जीरो बावन चौंतीस एनपीके के साथ हाइट रोकने वाली दवाइयाँ जैसे टाबुली, चमत्कार, लियोसिन या कोई और दवाई जो हाइट को बढ़ने से रोकती है उसे ले सकते हैं। इनमें केवल हाइट नहीं रुकेगी, फुटाव और फैलाव भी होगा। और अगर फसल की हाइट कम है तो समय के साथ पानी मिलते रहने पर वह अपने आप सामान्य ऊंचाई तक आ जाएगी। और ज़्यादा ही छोटी रह गई है तो नाइट्रोजन बेस एनपीके ले या फिर उन्नीस उन्नीस एनपीके के साथ या सिंगल पोषक सुपर भी ले सकते हैं। हाइट ठीक है, एनपीके पहले ही दे दिया है और फूल के लिए टॉनिक देना है तो डबल, इसाबियन, फेंटेक, प्लानोफिक्स या ह्यूमिक एसिड बेस कोई टॉनिक जो थोड़ा काम भी करता हो, इनमें से कोई भी एक ले सकते हैं या एनपीके के साथ भी ले सकते हैं। अब बात करते हैं सेकंड स्प्रे में फंगिसाइड की। तो यह फसल की अवस्था और आपके बजट के ऊपर निर्भर करता है कि अभी फ्लावरिंग स्टेज में फंगिसाइड लेना है या नहीं।
अगर अभी से ही फंगस के लक्षण दिखाई दे रहे हैं तो लेना चाहिए। अगर पत्तियों पर काले और पीले रंग के धब्बे बनने लग गए हैं तो कोई मीडियम रेंज का कॉन्टैक्ट या सिस्टमिक फंगिसाइड स्प्रे कर सकते हैं। और फंगस के लक्षण नहीं दिखते हैं तो वैसे भी हम इस स्प्रे के पंद्रह दिन बाद कर्रे बनने की अवस्था में एक अच्छा वाला फंगिसाइड लेने वाले हैं ही सही। कीटनाशक, टॉनिक और फंगिसाइड के अलावा एक अच्छा सा सिलिकॉन बेस्ड चिपको लेंगे तो दवाइयाँ के और भी अच्छे रिजल्ट आएंगे और दवाइयाँ बारिश में धुलेगी भी नहीं अगर स्प्रे के कुछ देर बाद पानी गिर जाता है तो। तो दोस्तों यह हमारा Soyabin का दूसरा कंप्लीट डोज पूरा हो गया है। अब कुछ बाकी है तो वह है चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना। तो लगे हाथ यह भी कर दीजिए। जानकारी कैसी लगी कमेंट करके बताइए।